नमस्ते dear students, welcome to all. स्वागत है आप सभी का PT education के यूट्यूब चैनल पे। आज है हमारा सेशन नंबर 81। मेरा नाम है Rahul Hans Chaudhary और मैं आपके लिए लेके आया हूँ टॉपिक MUNDA REBELLION। क्या है MUNDA REBELLION, इसके बारे में जानेंगे। History of India and some movement से रिलेटेड है ये। देखते हैं MUNDA REBELLION क्या है, क्यों इंपॉर्टेंट है और एग्जाम के हिसाब से क्या इसमें इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बिरसा मुंडा, जिनके नाम के ऊपर रखा गया MUNDA REBELLION, the legendary personality, ऐसी पर्सनैलिटी जिनका जन्म 15 नवंबर 1875 को हुआ। हाल ही में इनकी बर्थ एनिवर्सरी थी। सिर्फ 24 साल के अंदर में इन्होंने ये काम किया कि इनके नाम के ऊपर एक एयरपोर्ट बन गया। कैन यू इमेजिन, सिर्फ 24 साल, मात्र 24 साल। तो लाइफ हो तो ऐसी हो कि 24 साल जियो और आपके नाम के ऊपर हिस्ट्री में क्या बन जाए, एक एयरपोर्ट बन जाए, कोई पार्क बन जाए, राइट। तो Birsa Munda born on 15 November 1875, belong to Munda tribe in Chota Nagpur plateau area, Jharkhand. इनको एक और प्यार ना-, नाम से कहा जाता था, प्यार से बोला जाता था धरती अब्बा, that is father of earth, क्योंकि ये लैंड को लेके काफ़ी ज़्यादा, अ, चिंतित थे, काफ़ी ज़्यादा, मतलब लैंड एक तरीके से धरती माँ होती है, तो वैसे ही इनके लिए भी धरती माँ समान ही थी। He was known for revolting against British for his tribal community and able to introduce laws protecting the land tribal rights, uh, land rights of tribal. क्या किया था इन्होंने, क्योंकि जो ब्रिटिश की जो पॉलिसीज थी कुछ ऐसी खतरनाक पॉलिसीज हो गई थी कि आउटसाइडर्स को काफ़ी ज़्यादा पावर्स दे दिए गए थे कि इनके लैंड को, इनकी ट्राइबल कम्युनिटी, इनके जो ट्रेडिशन है, इनके जो कल्चर है, इनको वायलेट किया जा रहा था, जिसको देखते हुए इन्होंने ये फैसला लिया कि अब हम विद्रोह करेंगे और अपने ट्राइबल की, अपने कम्युनिटी की सुरक्षा खुद अपने हाथों से ही करेंगे, सरकार तो कुछ करने वाली नहीं। तो ऐसे ही रिवोल्ट खड़े होते हैं। रिवोल्ट कोई एकदम से खड़ा तो होता नहीं है, धीरे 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 एक आग सी लगती रहती है, फिर एकदम से एक रिवोल्ट खड़ा हो, उठ खड़ा होता है। तो ये जो ऑपरेशन का जो साइकिल चलता रहता है कंटिन्यूअसली, और जो ऑपरेशन है अगर वो इसको ध्यान नहीं दे रहा है कि किस तरीके से हम एक साइकिल क्रिएट कर रहे हैं, तो फिर एक बहुत बड़ा रिवोल्यूशन होता ही है। तो इसी तरीके से इन लोगों ने भी रिवोल्ट किया, ब्रिटिश जो हमारी कॉलोनियल गवर्नमेंट थी, ब्रिटिश गवर्नमेंट, उनके खिलाफ। He also started the faith of Birsait in order to prevent the missionaries who were converting tribal people to Christianity. अब बात इतिहास का है तो कुछ और पीछे हिस्से में चलते हैं कि कई इतिहासकारों का मानना था या कई स्टैंडर्ड बुक्स भी लिखते हैं कि जो ब्रिटिशर्स थे वो सिर्फ यहाँ पर ट्रेड करने के लिए आए थे। अगर वो सिर्फ ट्रेड करने के लिए आते तो क्या वो अपने साथ मिशनरीज लेके आते? नहीं, वो सिर्फ ट्रेड करने नहीं आए थे। ट्रेड के एवज में, ट्रेड तो बल्कि एक मुखौटा था, ट्रेड के एवज में वो यहाँ पर बहुत कुछ और कर रहे थे। वो यहाँ पर आर्मीज़ को कंट्रोल करने लग गए, वो यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन कंट्रोल करने लग गए, उनके मिशनरीज आके लोगों को कन्वर्ट करने लग गए क्रिश्चियनिटी में। तो इस तरीके के सारे काम होने लगे। तो इसको ही देखते हुए जब बिरसा मुंडा ने ऑब्जर्व किया कि उनके पीपल को कन्वर्ट किया जा रहा है, उनके ट्रेडिशन और कस्टम पे डायरेक्ट हमला है, तो उन्होंने एक नए फेथ की स्टार्ट की, बिरसैत। ये आप ध्यान रखिएगा। जैसे ही उन्होंने ये स्टार्ट किया तो उनके लोग तो इसके साथ जुड़े ही थे, साथ ही साथ ओराव कम्युनिटी के लोग जो थे, साथ ही में एक कम्युनिटी थी ओराव कम्युनिटी, वो उन लोगों ने भी इस सेक्ट के साथ जुड़ना पसंद किया। इस सेक्ट में उन्होंने क्या कहा, इस बिरसत के तहत उन्होंने बेसिकली गांधीयन फिलोसफी है ये, एक गांधीयन फिलोसफी से हम रिलेट कर सकते हैं, नॉट डायरेक्टली बट इनडायरेक्टली हम इसे गांधीयन फिलोसफी जो हमारे डी पी एस पीज में है उससे रिलेट कर सकते हैं। उन्होंने लोगों से कहा कि आप शराब मत पिएं, अपने गांव को साफ सुथरा रखें, ये भूत प्रेत और ये डायन वायन जैसी चीज़ों में विश्वास ना करें, बेसिकली साइंटिफिक टेम्परामेंट अपनाएं। एक तरीके से अगर मैं यहाँ से कंक्लूड करूँ तो He led the Munda Rebellion in south of Ranchi in 1899 and 1900. तो 1899 में उन्होंने MUNDA REBELLION की शुरुआत की। खुलेआम चुनौती दे दी ब्रिटिश गवर्नमेंट को कि अब आप हमें रोक सको तो रोक लो। क्या कारण थे इनके रिबेलियन के? क्योंकि हर चीज़ के पीछे कारण होता है, कोई भी चीज़ बेवजह नहीं होती, हर चीज़ के पीछे कारण होता है। तो इनके कारण, इनका जो कारण था वो ये था कि जो लैंड पॉलिसीज थी ब्रिटिश की वो बहुत ज़्यादा ख़राब थी, जो उनके ट्रेडिशनल कल्चर, लैंड सिस्टम, इन सबको डिस्ट्रॉय कर रही थी। साथ ही साथ जो मनी लैंडर्स थे, हिंदू लैंडलॉर्ड्स थे उस एरिया के, वो भी इनकी लैंड ले रहे थे। उन्होंने बेसिकली ब्रिटिश जो लोग हैं, आला अफसर, ब्रिटिश के जो आला अफसर थे, उनसे हाथ मिलाकर इनको एक्सप्लॉइट करना शुरू कर दिया। बेसिकली यही सिंबल होता है, right. Missionaries converting their people, तो ये सब जो चीज़ें थी ये, ये कारण बनी उनके इस रिबेलियन का, that is known as Munda rebellion, जो रांची में शुरू हुआ 1899-1900 में। ये सब आप ध्यान रखिएगा एग्जाम के हिसाब से, क्योंकि इनकी अभी बर्थ एनिवर्सरी थी और पीएम ने भी इनको संबोधित किया है अपने स्पीच में, तो ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, right. This rebellion also known as Ulgulan, इसको उलगुलन भी कहा जाता है या फिर ग्रेट टुमुल्ट। टुमुल्ट का मतलब होता है बेसिकली विद्रोह, तो ग्रेट टुमुल्ट ये वर्ड यूज करते थे डिकूज। डिकूज किसके लिए यूज करते थे? फॉरेनर्स के लिए, क्योंकि इनकी अपनी लैंग्वेज होती थी, अपना कस्टम था, हर लोगों की हर तरीके की अपनी एक लैंग्वेज होती है, हर ट्राइबल पीपल की अपनी एक लैंग्वेज है। That why that that's why we have tribal affairs ministries, ताकि वो उनके कस्टम्स को, उनके जो ट्रेडिशन है उनको कंजर्व कर सके, उनको प्रिजर्व कर सके। अगर सबको हम एक समान बना देंगे, बेसिकली क्या होता है, अगर आप सब कुछ मोनोकल्चर स्टैब्लिश कर देंगे।
One nation one culture, तो उससे क्या होगा कि इन्वेड करना बहुत आसान हो जाएगा किसी के लिए भी। ये कल्चर बहुत ही ज़्यादा वल्नरेबल हो जाएगी, इसलिए डाइवर्सिटी जो होती है उसकी खूबसूरती अलग होती है। इसलिए डाइवर्स कल्चर जितना है उतना ही अच्छा है और उतना ही स्ट्रांग हम हैं, right. Birsa Munda started targeting Diku symbols and their powers. तो उन्होंने उनके सिंबल, उनके पावर्स को, लोगों को बेसिकली एजुकेट करना शुरू कर दिया मासिस को कि नहीं नहीं ये गलत कर रहे हैं, हमें इनका विरोध करना चाहिए and all like that. They attacked police stations, churches, raided properties of money lenders and zamindars. उन्होंने साथ ही साथ वाइट फ्लैग भी सिंबल एक रेस किया as a symbol of Birsa Raj, अपने राज की स्थापना की, that is Birsa Raj, by using a flag that is white in colour. अभी आप ये देख ही सकते हैं इनके नाम पे ये एयरपोर्ट बना हुआ है झारखंड के अंदर रांची में, बिरसा मुंडा एयरपोर्ट। एक कमाल का फन फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा अभी। Due to this Munda rebellion, colonial government introduced laws to the land of tribals could not be easily taken over by Dikus. और इस रिबेलियन का रिजल्ट क्या रहा? इस रिबेलियन का रिजल्ट ये रहा कि जो कॉलोनियल गवर्नमेंट थी उनको एक लॉ इंट्रोड्यूस करना पड़ा, that is Chota Nagpur tenancy act 1908। आठ साल बाद, 99 में हुआ था, आठ साल बाद उन्होंने कर दिया कि कोई भी इनके लैंड को इजीली टेक ओवर नहीं कर सकता, स्पेशली डिकूज तो नहीं करेंगे। On 3rd March 1900, Birsa Munda was arrested by British people while he was sleeping with his tribal guerrilla army at Jamkopari forest in Chakradharpur, Jharkhand. तो 3 मार्च 1900 को गिरफ्तार हो गए। Guerrilla army, basically guerrilla army के जो फादर हैं, ये जो गुरिल्ला टैक्टिक्स है इसके फादर भारत में कौन कहे जाते हैं? तो आज का आपका पहला सवाल हिस्ट्री से, who is known as the father of guerrilla tactics in India? बहुत ही अच्छी पर्सनैलिटी है, छोटे कद की पर्सनैलिटी है, बताइएगा। एक हिंट देता हूँ, महाराष्ट्र से वो पर्सनैलिटी है। He died in jail due to cholera. बीमारी लगना उस वक्त बहुत आम था, सुविधाएं ज़्यादा नहीं थी, तो कोलेरा की वजह से इनकी मौत हो गई थी। Jharkhand formed on fifteen November 2000 on the birth anniversary of Birsa Munda. तो बिरसा मुंडा के ही बर्थ एनिवर्सरी पे बिहार के एरिया में से क्या निकाला गया, झारखंड को फॉर्म किया गया, जिसपे उस वक्त बिहार के जो चीफ मिनिस्टर थे लालू प्रसाद यादव, उनका एक स्टेटमेंट था कि ये जो डिवीजन किया गया है ये सिर्फ कुछ लोगों के बेनिफिट के लिए ही किया गया है, राइट। तो जो उस वक्त बिहार की जो रिमेनिंग बिहार था, उस मतलब झारखंड बाहर हो गया, तो जो बिहार की जो अपोजिशन पार्टीज थी उन्होंने फिर बोला कि हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं लालू प्रसाद यादव, सिर्फ फायदा उन्हीं का ही है। तो इस तरीके के पॉलिटिक्स में स्टेटमेंट बाजी चलती रहती है, उसमें नहीं जाएंगे हम। ये झारखंड का मैप है, ये आप देख सकते हैं। झारखंड की बात है तो झारखंड का मैप भी लेके आया। 15 नवंबर 2000 को ये बनाया गया था। किसके साथ इसकी बाउंड्री लगती है? उत्तर प्रदेश के साथ, बिहार के साथ, छत्तीसगढ़ के साथ, उड़ीसा के साथ और वेस्ट बंगाल के साथ, इनके साथ ये बाउंड्री लगती है। ये एरिया पूरा कर्व आउट किया गया था। बेसिकली ये जो बिहार है ये पूरा बिहार का एरिया था पहले, और एंशिएंट में तो ये पूरा मगध ही कहा जाता था, ठीक है। और उड़ीसा में हम लोग कलिंग कहते थे, ये आपको मालूम होगा एंशिएंट हिस्ट्री के तहत। तो ये पूरा जो है ये सिस्टम किया गया था। झारखंड को बेसिकली कहा कहते क्या है, Jharkhand is known as land of forest. तो झारखंड जो है वो फॉरेस्ट के लिए, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे रिसोर्सेज, आप जमशेदपुर से अंदाज़ा लगा सकते हैं, लैंड ऑफ फॉरेस्ट कहा जाता है झारखंड को। इसका मतलब बेसिक मतलब ये होता है। साथ ही साथ यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, वो भी आप याद रखिएगा, that is Betla national park. Betla national park कहाँ पर है? झारखंड में है। और ये फेमस है टाइगर्स और एशियन एलिफेंट्स के लिए, और बहुत सारे मिनरल एंड कोल रिजर्व्स भी इस स्टेट के अंदर हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। टोटल कुल मिलाकर यहाँ पे बत्तीस ट्राइबल ग्रुप्स हैं, thirty two tribal groups are there, जिसमें से एक का नाम तो हमने देख ही लिया, मुंडा, कोल, संथल, उरांव, खुंड, असुर, गोंड, इस तरीके से बहुत सारे ट्राइबल हैं। तो टोटल थर्टी टू ट्राइबल ग्रुप्स यहाँ पर है झारखंड के अंदर में। तो ये झारखंड की थोड़ी थोड़ी मोटी मोटी बातें थी। साथ ही साथ एक फन फैक्ट आपके लिए कि जो बिहार रेजिमेंट है इंडियन आर्मी का, that is a type of infantry जिसका साइज है ट्वेंटी थ्री बटालियंस का, और इनका जो सेंटर है वो दानापुर पटना में है। और इनका जो वार क्राई है, तो एक तो जय बजरंग बली है, साथ ही साथ एक और वार क्राई है, दैट इज बिरसा मुंडा की जय। तो अब आपको पता चल चुका है कि बिरसा मुंडा क्या है, तो बिहार रेजिमेंट की वॉर क्राई है बिरसा मुंडा की जय। तो एक बार आप भी बोल दीजिए बिरसा मुंडा की जय, इस एमिनेंट पर्सनैलिटी के लिए, इस लेजेंडरी पर्सनैलिटी के लिए, जिसके बारे में आज हमने एक ब्रीफ में जानकारी ली हिस्ट्री से, हिस्ट्री के पन्ने से निकाल के हम इसको लेके आए। मेरी तरफ से आज के सेशन में इतना ही, मिलेंगे अगले एक्साइटिंग सेशन में, बात करेंगे फिर किसी और लेजेंडरी पर्सनैलिटी की इतिहास के पन्नों से ही। टिल देन टेक केयर, नमस्ते, जय हिंद।